मेरे प्रिय दोस्तों, मेरे भाई बहनों, मेरे युवक साथियों, सबों को जय यीशु। फिलिप्पियों के नाम संत पौलुस का पत्र अध्याय दो पद संख्या चौदह पंद्रह। आप बुनबुनाए और बहस किए बिना अपना कर्तव्य पूरा करें, जिससे आप निष्कपट और निर्दोष बने रहें और इस कुटिल एवं पथ भ्रष्ट पीढ़ी में ईश्वर की सच्ची संतान बनकर आकाश की तारों की तरह चमके। मेरे प्यारे भाई, मेरे दोस्त, पवित्र आत्मा संत पौलुस द्वारा आज संदेश हमें देता है, वो ये है कि हम चमकना, हम युवक युवतियां चमकना। इस कुटिल एवं पथ भ्रष्ट पीढ़ी में जहाँ पे नशा, दारू, बुराई, अंधकार में युवक युवतियां बर्बाद हो रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं, कई परिवार नष्ट हो रहे हैं, पूरा दुनिया अंधकार में, बुराई में नष्ट हो रहे हैं, पूरा बुराई का बोलबाला है। इस अवस्था में हम आकाश की तारों की तरह चमकना, यह है ईश्वर का इच्छा, ईश्वर का संदेश आज आपके लिए। हम प्रभु चाहता है हम सभी से, युवक युवतियों से हम चमकना। ना केवल प्रभु, हमारा परिवार, हमारा समाज, हमारा मंडली, हमारा गिरजा, हमारा डायसिस, पूरा देश यही चाहता है हम जितने youth लोग हैं चमकना, क्योंकि हम युवक में एक शक्ति है जो दुनिया को बदल सकता है। हम सबों में एक सामर्थ्य है जो हम सब कुछ को चेंज में चेंज कर सकता है। तारों की तरह चमकते हुए हम एक नया ज्योति बन सकता है। मेरे भाई, मेरे बहन, हम कैसा चमक सकता है और चमकने का मतलब क्या है? चमकने का मतलब है हम दूसरों के लिए आशीष का कारण, दूसरों के लिए मुक्ति का कारण, दूसरों के लिए दूसरों जहाँ पे अशांति वहाँ पे शांति स्थापना करने का कारण हम बन जाना, यह है चमकने का कारण। क्योंकि आज इस संसार में अधिकतर युवक युवतियां अशांति उत्पन्न करने, लड़ाई झगड़ा, बुराई, अपवित्रता, अशुद्धि का जीवन जीते हैं। लेकिन जब हम उस अशुद्धि, जहाँ पे अशांति, जहाँ पे धोखाधड़ी, जहाँ पे बुराई चलता है, उस बीच में भी हम जब पवित्रता का फल उत्पन्न हम करते हैं, अशांति का जगह में शांति बोते हैं, नफरत की जगह में प्रेम बोते हैं, हम इस तरह चमकना शुरू करता है। तब हमारे भले कार्यों को देखेगा। जैसा कि मत्ती का सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या चौदह चौदह में कहा, यीशु ने कहा, तुम संसार की ज्योति हो, पहाड़ पर बसा हुआ नगर छिप नहीं सकता।
कोई दीपक जलाकर पैमाने के नीचे नहीं रखता, बल्कि घर दीपक पर रखता है, जिससे लोग उस ज्योति को देखकर प्रवेश करें घर में। वैसे ही तुम्हारा ज्योति मनुष्य के सामने चमकती रहे, जिससे तुम्हारे भले कामों को देखकर लोग तुम्हारे स्वर्गीय पिता की महिमा करें। आप शिकायत करते हैं कि मेरा परिवार नशा में है, मेरा माँ पापा नशा पीता है, मेरे घर में लड़ाई झगड़ा है, अशांति है। क्या आप अपने परिवार के लिए चमका है क्या? क्या आप अपने परिवार के लिए ज्योति बना है क्या? यदि आप चमका नहीं है, फिर कैसे आपका परिवार को मुक्ति मिल जाएगा? कैसा आपका परिवार को शांति मिलेगा? कैसा आपका परिवार सुधरेगा? कैसा आपका समाज, कैसा आपका चर्च, कैसा आपका डायसिस, कैसा आपका देश बढ़ेगा जब आप चमकता नहीं है? यदि आप ही अन्य युवक युवतियों के लोगों के जैसा वही जीवन जीते हो, फिर कैसा लोग बदलेगा? कैसा आपका परिवार बदलेगा? कैसा देश, कैसा समाज, कैसा डायसिस, कैसा कलीसिया बदलेगा? इसलिए एक चैलेंजिंग बात हमें संत पौलुस द्वारा पवित्र आत्मा देता है, आप इस कुटिल एवं पथभ्रष्ट पीढ़ी में ईश्वर की सच्ची संतान बनकर आकाश की तारों की तरह चमकना। और यीशु का जन्म का संदेश के समय में भी तीन ज्ञानियों को यीशु का यीशु का बेतलेहम तक, यीशु तक पहुंचाने का कारण बन गया ये तारा, मुक्ति तक पहुंचाने का कारण बन गया तारा। वैसा ही हम और आप भी वो तारा बनना, जिससे हम और हमारा परिवार, हमारा देश, हमारा समाज, हमारा हमारा मंडली, हमारा डायसिस, ये सब यीशु को उस मुक्ति का दर्शन कर सके, उस मुक्ति का दर्शन कर सके। यदि आपका आपका परिवार, आप चाहता है कि आपका परिवार आपका परिवार नशा से मुक्ति मिले, परिवार सुधरे, तो आप तारा बनना, मुक्ति का कारण बनना। यदि आप मुक्ति का कारण नहीं बनते हो, फिर आप कैसा, आप भुनभुनाने से कोई फायदा नहीं, कोई लाभ नहीं। इसलिए तो फिलिप्पी के नाम पत्र अध्याय दो वचन चौदह में कहा, आप भुनभुनाए और बहस किए बिना अपना काम करें। भुनभुनाना नहीं, ये समस्या ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं, मेरा माता पिता ऐसा है, मेरा घर ऐसा है, ये सब बोल बोल कर भुनभुनाने का जरूरत नहीं है। अरे बहस और भुनभुनाए किए बिना अपना कर्तव्य पूरा करें। आपका काम क्या है? चमकने का काम है, ज्योति बनने का काम है आपका। यीशु ने आपको ज्योति बनाया, वो ज्योति बनने का काम है आपका, वो काम आप करना पहले। इसलिए हम युवक युवतियां ज्योति बनना, चमकना। आज का संदेश प्रभु हमें पवित्र आत्मा यही देता है कि हम युवक युवतियां चमकना, चमकना, अपने परिवार में चमकना, अपना देश में, अपना मंडली में, अपना पेरिस में चमकना, जागना, ज्योति बनना, अपने आचरण, अपना स्वभाव द्वारा, अपना बोली वचन द्वारा, हम चमकना, अन्य लोगों की तरह नहीं बल्कि ईश्वर की संतान की तरह हम बनकर चमकना, वचन का पालन करते हुए, प्रार्थना करते हुए हम चमकना। इसलिए आइए मेरे भाई, मेरे बहन, मेरे प्रिय दोस्तों, युवक युवतियां, हम मिलकर चमके, प्रभु के सच्ची संतान बनकर आकाश की तरह चमके। प्रभु का आशीष आप सबों को प्राप्त हो। प्रार्थना हम करते हैं आपके लिए। आमीन। जय यीशु।